So now will be comparing के Dhingra के अंदर और Masud अब्दुल अज़ीज़ के अंदर जो टॉपिक्स हैं वो कैसे दिए हुए हैं, एक ENT के डिजीज़ को इन दोनों किताबों ने कैसे प्रेजेंट किया है। ठीक है, तो let us go there. This is Abdul Aziz. हम चलते हैं डिजीज़ ऑफ एक्सटर्नल ईयर पे और स्पेसिफिकली मैं जाना चाहूँगा here it is, that is localized external ear. ठीक है, लोकलाइज्ड एक्सटर्नल ईयर, यहाँ पे this is फरंकलोसिस, फ्रंकल। तो आप देख सकते हो कि सबसे पहले मेन हेडिंग दी है, उसके बाद मेन हेडिंग में एक लाइन के अंदर डिफाइन कर दिया कि this is staphylococcal infection of hair follicle, it occurs in the outer third of external auditory canal only. फिर हेडिंग दी प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर की, एक लाइन में बता दिया कि डायबिटीज़ के अंदर होता है। फिर क्लिनिकल पिक्चर है, क्लिनिकल पिक्चर्स में सिम्टम अलहदा, साइन अलहदा। ठीक है, सिम्टम्स अलहदा से बता दी, साइंस अलहदा से बना दिए। फिर एक हेडिंग दी इन्वेस्टिगेशन की और इन्वेस्टिगेशन बता दी एंड then treatment, और एंड पे आपको एक टिप दे दी कि avoid squeezing of furuncle because it leads to perichondritis. ठीक है, तो इस तरीके से Masud अब्दुल अजीज़ ने फरंकुलोसिस को प्रेजेंट किया है। Now will look के Dhingra ने कैसे प्रेजेंट किया है। This is external ear, external ear, external ear में trauma to auricle, inflammatory disorder and this is furunculosis. ठीक है, और फ्रंकल के अंदर मेन हेडिंग फरंकुलोसिस की और वही ये स्टेफिलोकोकल इन्फेक्शन है। As the hair is confined only to the cartilaginous part of the meatus, furuncle is only seen in this part of the meatus, usually single, furuncle is multiple. ठीक है, सेकंड पैराग्राफ शुरू हो जाएगा। Patient usually presents with severe pain, tenderness which are out of proportion to the size of furuncle, movement are painful, chewing पे ज़्यादा हो जाती हैं, पोस्टीरियर वॉल ऑफ मेटस पे एडीमा होता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है ग्रूव की और पेरियोरिकुलर लिम्फ नोड्स होते हैं। फिर ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट के अंदर ये सारा ट्रीटमेंट और जो रिकरेंट फुरंकुलोसिस हैं उनके अंदर। ठीक है, तो इसमें किसी किस्म की कोई हेडिंग नहीं है कोई। हाँ, एक मज़ीद चीज़ you can see, इतनी खूबसूरत पिक्चर दी है, फर्स्ट गो में आपको पता लग जाता है कि बीमारी कहाँ पे है। ठीक है, और जो सेकंड बीमारी है कि डिफ्यूज ओटाइटिस एक्सटर्ना, उसमें भी इतनी खूबसूरत पिक्चर दी है कि you can easily differentiate.
You can easily differentiate कि दोनों बीमारियाँ कहाँ कहाँ पे हो रही हैं, ठीक है। एक बीमारी है जो यहाँ पे हो रही है और एक बीमारी है जो यहाँ पे हो रही है, तो देखने से ही पता चल जाता है कि बीमारियाँ किधर किधर हो रही हैं। Dhingra के अंदर यू कैन सी कि आपको सारा पढ़ना पड़ेगा और सारा पढ़ के खुद चीज़ें हाईलाइट करनी पड़ेंगी और किसी किस्म की ख़ास तौर पे ये जो पोर्शन अभी हम पढ़ रहे हैं इसके अंदर पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन नहीं है, इसी वजह से ये जो पोर्शन है ये काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो ये दोनों के अंदर कंपैरिजन है। एक टॉपिक मोस्टली इसी इसी फॉर्मेट के अंदर Dhingra और Masud Abdul Aziz के अंदर टॉपिक्स जो से हैं वो चलते हैं। इक्का दुक्का टॉपिक हैं जिनके अंदर वेरिएशन आ जाएगी, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द टॉपिक्स इसी स्टाइल पे हैं। Masud Abdul Aziz heading, sub headings, pictures, जबकि Dhingra जो सा है इसमें आपको ये सारा काम खुद करना पड़ेगा।